Hello students, welcome to social science class. We will continue with chapter number 6 that is places of Indian cultural heritage. तो स्टूडेंट्स प्रीवियस वीडियोस में हमने काफ़ी हेरिटेज प्लेसेस देखी है आर्कियोलॉजिकल साइट्स देखी है जो यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर डाली हुई है। जैसे कि हमने प्रीवियसली स्टडी किया हुआ था Ajanta caves, Ellora caves, Elephanta caves, fort of Agra, Hampi, Qutub Minar, Khajuraho temples के बारे में भी हमने स्टडी किया था, कोणार्क टेंपल, बृहदेश्वर टेंपल, ऐसे बहुत सारे हेरिटेज प्लेसेस जो हमारे भारत देश में है उसके बारे में हमने स्टडी किया है। उन्हीं में से अभी हम स्टडी करने वाले हैं रेड फोर्ट, लाल किला। तो स्टूडेंट्स मैंने प्रीवियस वीडियो में जो फोर्ट ऑफ आगरा जो पैराग्राफ था उस टाइम पे मैंने थोड़ा डिस्कशन किया था कि जो हमारे सीएम हैं मिस्टर नरेंद्र मोदी, जिन्होंने नेशनल जो भी फेस्टिवल्स होते हैं तो वो उन्होंने रेड फोर्ट में सेलिब्रेट किया था। तो प्लीज़ आप थोड़ा उसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा, वो फोर्ट ऑफ आगरा का था और जो मैं यहाँ पर जो नेशनल फेस्टिवल्स की बात कर रही थी वो रेड फोर्ट का था। तो आइए शुरू करते हैं हम रेड फोर्ट, लाल किला जिसको हम हिंदी में बोलते हैं। रेड फोर्ट जो है वो दिल्ली में लोकेटेड है और ये जो रेड फोर्ट है वो बिल्ड किया था शाहजहां ने nine sorry sixteen thirty eight AD में। साथ ही साथ ये जो फोर्ट है लाल किला, वो लाल पत्थरों से बना हुआ था। शाहजहां ने ये सिटी को बनाया था, इसलिए इस जो भी सिटी है उसका नाम रखा गया था शाहजहानाबाद। और ये जो है उस फोर्ट शाहजहानाबाद सिटी के नाम से भी काफ़ी प्रचलित है। ये जो फोर्ट है इसके अंदर, ये जो किला है इसके अंदर दीवाने आम, दीवाने खास, रंग महल, ऐसे बहुत सारे जो है महल इसके अंदर ही बनाए हुए हैं। उसमें से जो दीवाने खास जो है वो सबसे शानदार और आलीशान वे में डेकोरेट किया गया है कंपेयर टू अदर बिल्डिंग्स। और साथ ही साथ ये जो डेकोरेशन जो किया गया किया गया था, इतना जो आलीशान, इतना जो भव्य डेकोरेशन था वो किया गया था गोल्ड और सिल्वर से। साथ ही साथ उसके अंदर प्रीशियस स्टोन्स भी जुड़े हुए थे। रेड फोर्ट के अंदर और भी बिल्डिंग्स थी, जैसे यहाँ पर हमने दीवाने आम, दीवाने खास, रंग महल, ये सारे के बारे में तो बात कर लिया है। साथ ही साथ यहाँ पर अलग जो अदर बिल्डिंग्स थी वो थी रंग महल, शीश महल जिसको हम बोलते हैं, या तो आईना महल जो बोलते हैं वो Mumtaz, in the memory of Mumtaz, Lahori gate, Meena Bazaar, Mughal garden, ये सारे जो है अलग अदर्स अदर बिल्डिंग्स के अंदर आ जाते हैं। और उनके अंदर रेड फोर्ट के अंदर इन ये भी एक तरह से अट्रैक्शन का सोर्स बना था टूरिस्ट के लिए। साथ ही साथ पीकॉक थ्रोन जो था इस किले का, पीकॉक थ्रोन एक तख्त बोलते हैं हम जिसको, ये जो था पीकॉक थ्रोन सबसे बेस्ट क्रिएशन था इस किले का। बट नदीर शाह जो थे वो ये जो पीकॉक थ्रोन है उसको ईरान ले गए। बेसिकली पीकॉक थ्रोन अगर सिंपल लैंग्वेज में बोले तो एक आसन बोला जा सकता है या तो एक तख्त बोला जा सकता है। सो, नदीर शाह जो थे वो अपने साथ ईरान लेकर गए। रेड फोर्ट जो है वो सबसे आउटस्टैंडिंग बिल्डिंग है मुगल आर्ट ऑफ आर्किटेक्चर का। और हर साल हमारा जो राष्ट्रीय जो झंडा है, इंडियन फ्लैग जो है, वो वहाँ पर होस्ट होता है। और रेड फोर्ट में ही हमारे सारे नेशनल जो फेस्टिवल्स होते हैं वो रेड फोर्ट में ही सेलिब्रेट होते हैं। सो आई होप आप रेड फोर्ट के बारे में काफ़ी जानकारी हमने ले ली है और आपको समझ भी आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं फतेहपुर सिकरी। तो फतेहपुर सिकरी बेसिकली 26 माइल्स दूर है आगरा से और वो आया है उत्तर प्रदेश स्टेट से। अकबर ने ये जो फतेहपुर सिकरी है उसको ढूंढा था, फाइंड आउट किया था ये सिटी को, या तो ये सिटी के जो फाउंडर थे वो कौन थे, अकबर थे। और उन्होंने ये जो फतेहपुर सिकरी जो उन्होंने फाउंड की थी उन आ, सूफी सेंट शेख सलीम चिश्ती के याद में उन्होंने आ, ये जो सिटी है उसको फाउंड की थी और फतेहपुर सिकरी को ही खुद की कैपिटल सिटी बना दी थी। मीन्स उत्तर प्रदेश की जो कैपिटल सिटी जो है फतेहपुर सिकरी बना दी थी। वापस रिपीट कर रही हूँ, अकबर ने फतेहपुर सिकरी को अपनी खुद की कैपिटल सिटी बना ली थी। जो कंस्ट्रक्शन था फतेहपुर सिकरी का वो स्टार्ट हुआ था 1569 में और कंप्लीट हुआ था 1572 एडी में।
The best buildings among them are, तो फतेहपुर सीकरी में जो बेस्ट बिल्डिंग्स थे वो थे बीरबल का palace, golden palace of Bibi Mariam, palace of Turki Sultan, Jama Masjid and Buland Darwaza. तो ये जो सारे बेस्ट बिल्डिंग्स थे फतेहपुर सीकरी के, वापस से रिपीट कर रही हूँ, Birbal palace, golden palace of Bibi Mariam, palace of Turki Sultan, Jama Masjid and Buland Darwaza. So Buland Darwaza जो था सबसे फेमस था फतेहपुर सीकरी का, क्योंकि जो उसका आर्किटेक्चरल जो डिज़ाइन था या जो आर्किटेक्चर था वो काफ़ी मार्वलेस था। बुलंद दरवाज़ा है वो फतेहपुर सीकरी में ही आया हुआ है। बुलंद दरवाज़ा 41 मीटर वाइड था और 50 मीटर हाई था। साथ ही साथ the other well known remarkable buildings of Sikri are the palaces of Jodhabai, Panch Mahal, tomb of Sheikh Salim Chishti, Diwan Aam, Diwan Khas and Jyotish Mahal. तो बहुत सारे अलग-अलग जो वेल नोन प्रचलित और रिमार्केबल बिल्डिंग्स थे फतेहपुर सीकरी के, वो आपको मैंने अभी रीड आउट कर दिया। Palace of Jodhabai, Panch Mahal, tomb of Sheikh Salim Chishti, Diwan Aam, Diwan Khas and Jyotish Mahal. So आप क्लियर होंगे फतेहपुर सीकरी टॉपिक से। अभी हम आते हैं churches of Goa. The Christian missionaries came to India with the Portuguese to spread Christianity. जो क्रिश्चियन मिशनी, मिशनरीज थे वो इंडिया में आए थे पोर्टुगीज के साथ क्रिश्चियनिटी धर्म को वाइड स्प्रेड करने के लिए। Goa was the capital of the Portuguese. तो पोर्टुगीज का जो कैपिटल था वो क्या था? गोवा था। Many churches were built in Goa like Church of Basilica of Bom Jesus and Basilica of God Jesus are in Old Goa. तो यहाँ पर बहुत सारे चर्चेस गोवा में बने हुए थे, जैसे कि यहाँ पर आपको नाम दिया हुआ है church of Basilica of Bom Jesus और Basilica of God Jesus are in Gold Goa, sorry Old Goa. So Basilica of God Jesus जो था वो ओल्ड गोवा में आया हुआ है। The relics of Saint Francis Xavier is kept in a coffin in a church of Goa. तो जो रिमेन्स थे, या तो बोला जा सकता है कि अवशेष जो थे सेंट फ्रांसिस जेवियर के, वो गोवा के ही चर्च में रखे हुए थे। His dead body has not decayed even after so many years. तो जो उनकी कॉफिन रखी गई थी गोवा के चर्च में, किनकी? सेंट फ्रांसिस जेवियर की, उनकी जो डेड बॉडी बोला जा सकता है उनको दफनाया नहीं गया था बहुत सालों तक। Besides, there are many churches in Goa. It is well renowned for its beautiful beaches and its artistic churches. तो गोवा जो है वो काफ़ी प्रचलित भी है, काफ़ी वेल नोन भी है किसके लिए? उसकी ब्यूटीफुल बीचेस और आर्टिस्टिक चर्चिस के वजह से। आगे बात करते हैं हम चंपानेर के बारे में। तो चंपानेर जो है वो सिचुएटेड है गुजरात स्टेट में। कहाँ पर? तो चंपानेर सिचुएटेड है foot hills of Pavagadh. Pavagadh के जो भी फुट हिल्स है उसकी टोंच पर हलोल तालुका है, पंचमहल डिस्ट्रिक्ट है और स्टेट गुजरात है। तो simple Champaner is located in Halol taluka in Panchmahal district of Gujarat. After the victory victory of Champaner, Mahmud Begada gave it the position of capital and named it as Mohammadabad. So Champaner की विक्ट्री के बाद, मतलब चंपानेर को हासिल करने के बाद, चंपानेर में जो जीत हासिल करने के बाद महमूद बेगाड़ा जो है उनको जो है कैपिटल माना गया और उसके लिए उसके बाद ये नाम चंपानेर का क्या पड़ गया, मोहम्मदाबाद। Moti Masjid, Jama Masjid and historical fort are different buildings in Champaner. तो मोटी मस्जिद, जामा मस्जिद और हिस्टोरिकल जो फोर्ट है वो अलग अलग डिफरेंट बिल्डिंग्स है चंपानेर में। Consider art of architecture and historical importance of Champaner. UNESCO has declared this town as a site of world heritage. तो अगर इसको आर्ट ऑफ आर्किटेक्चर और हिस्टोरिकल जो इम्पोर्टेंस के मद्देनज़र रखते हुए यूनेस्को ने चंपानेर को साइट ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज के अंदर इन्वॉल्व कर दिया है। तो यूनेस्को एक ऑर्गेनाइजेशन है। आई होप आपको इसके बारे में क्लास नाइन में भी आपने स्टडी किया होगा। यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nation Educational Scientific Cultural Organization. So I hope you are clear with the all the heritage places of India.